So hello guys, welcome to the episode number three of WordPress ecommerce store development series. आज के एपिसोड में, एपिसोड नंबर थ्री में हम आपको सिखाने वाले हैं कि WordPress का बेसिक सा इंटरफेस क्या होता है, कौन सी चीज़ें कहाँ पर होती है और WordPress के ऊपर बेसिक सेटिंग्स आपको क्या करके रखनी चाहिए अगर से आपको आपका प्रॉपर ecommerce का स्टोर बनाना है तो। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर से आप बिगनर हो, अगर से आपको नहीं पता कि WordPress कैसे काम करता है, कौन सी चीज़ें कहाँ पर होती है, तो अगर से आपको ये सब चीज़ें नहीं पता तो ये वीडियो आपको ज़रूर पूरा देखना चाहिए। बाकी अभी मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ और आपको बताना जाना चाहता हूँ कि ये जो पूरी सीरीज है ये तकरीबन पंद्रह से बीस एपिसोड्स की रहने वाली है। तो अगर से आपको पूरा प्रॉपरली ecommerce store डेवलपमेंट सीखना है WordPress के हेल्प से तो आपको इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर कर रखना चाहिए। बाकी अभी बिना टाइम वेस्ट किए सीधे चालू करते हैं हमारे स्क्रीन के साथ में।
हेलो गाइस, तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि हम लोगों ने हमारे डोमेन पे WordPress को कैसे इंस्टॉल किया था, और इस वीडियो में हम बेसिक फंक्शनैलिटी देखने वाले हैं WordPress की, और हम जानने वाले हैं कि WordPress के ऑप्शंस क्या-क्या होते हैं और हम उसका एक बेसिक ओवरव्यू देखने वाले हैं। सो यहाँ आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में कुछ ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन आपका डैशबोर्ड का ऑप्शन है और ये पूरा आपका है डैशबोर्ड। दूसरा ऑप्शन आपका पोस्ट का ऑप्शन है। अगर आप उस पर क्लिक करते हो तो आपके पोस्ट सेक्शन ओपन हो जाते हैं। पोस्ट का ऑप्शन इसलिए होता है ताकि आप आपके WordPress वेबसाइट पे ब्लॉग क्रिएट कर सको फॉर एसईओ पर्पसेस, ताकि वो रैंक हो पाए। और आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे एक ऑलरेडी पोस्ट बना हुआ है जो डिफ़ॉल्ट तरीके से आता है। वैसे आगे जाके हम लोग नए पोस्ट भी बनाने वाले हैं। उसके बाद आपका मीडिया का ऑप्शन है। मीडिया का ऑप्शन सबसे इंपॉर्टेंट होता है। आप देखो कि आपके वेबसाइट पे जो भी इमेजेस है, ये सारी चीज़ें ये मीडिया में आती है, WordPress के मीडिया में आती है और वो यहाँ पे अपलोड होती है। तो मीडिया ऑप्शन सबसे इम्पॉर्टेंट ऑप्शन होता है। उसके बाद आप पेजेस का ऑप्शन देखोगे। पेजेस आपके वेबसाइट पे पढ़ने वाले पेजेस होते हैं। मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे आप देखोगे हमारे वेबसाइट में होम पेज है, शॉप पेज है, अबाउट अस पेज है, कस्टमर सपोर्ट के अंदर तीन पेजेस है। ये सब पेजेस आप यहाँ पेजेस में से ऐड कर सकते हो। वैसे डिफ़ॉल्ट आपके WordPress में ये दो पेजेस बन के आते हैं, बट हम लोग इसका यूज़ नहीं करेंगे, हम हमारे कस्टम पेजेस आगे आके ऐड करने वाले हैं। उसके बाद आपका कमेंट का ऑप्शन है। कमेंट बेसिकली वो चीज़ होती है इनकेस जैसे आपके वेबसाइट पर कोई आके रिव्यू देता है या कमेंट पेस्ट करता है, आप यहाँ से आके उसको अनअप्रूव कर सकते हैं, रिप्लाई दे सकते हैं या डिलीट भी कर सकते हैं। फिर एक आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो कि अपीयरेंसेस है। अभी यहाँ पर आप देखेंगे आपके लिए दो तीन थीम यहाँ पे पहले से इंस्टॉल है और उसमें से एक थीम आपके लिए पहले से एक्टिवेट भी करके रखी हुई है। अभी थीम क्या होता है? थीम बेसिकली आपके वेबसाइट का डिज़ाइन होता है। फॉर एग्जांपल आप आपके वेबसाइट पर अभी आए तो आपकी वेबसाइट कुछ इस तरीके से नज़र आ रही है, वो इस थीम के वजह से हो रहा है, 2020 थीम के वजह से। अभी मैं एक काम करूँ, अगर मैं 2022 की थीम एक्टिवेट यहाँ से कर दूँ तो आप देखेंगे आपकी थीम, आपके वेबसाइट का जो लेआउट है वो चेंज हो जाएगा, कम्प्लीटली डिफरेंट बदल जाएगा। देखिए सो, यही एक थीम का कमाल होता है, वो आपके वेबसाइट के लेआउट, आपके डिज़ाइन को चेंज करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अभी आपको एक बात हमेशा याद रखनी है कि आपके वेबसाइट पे हमेशा एक ही थीम एक्टिवेट होनी चाहिए, जिसको मैं एक बार यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, और बाकी जो थीम है आपको उसको डिलीट कर देना है बिकॉज उसका हम लोगों को कोई यूज़ ही नहीं है। सो डिलीट करने के लिए हम लोग कर, क्या करेंगे, हम लोग थीम पे क्लिक, थीम डिटेल्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे डिलीट का ऑप्शन है, हम लोग इसे क्लिक कर लेंगे और इसे डिलीट कर देंगे। सेम हम इसके साथ भी करेंगे। यहाँ पर नीचे आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको क्लिक करना है और इसको डिलीट कर देना है। ऑब्वियसली हम यहाँ से आगे एक फ्री थीम यूज़ करने वाले हैं जो कि ये नहीं रहेगी, जिसको यूज़ करके आप ऐसा वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद आपका प्लगइन्स का ऑप्शन है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं एक दो प्लगइन्स आपके लिए यहाँ पर पहले से इंस्टॉल होगी, और अगर यहाँ पे एक्टिवेटेड भी लिखा हुआ है तो पहले उसे डीएक्टिवेट कर दे, बिकॉज हमें इन प्लगइन्स का कोई ज़रूरत नहीं है, हम हमारे खुद के कस्टम प्लगइन्स यूज़ करने वाले हैं। तो डिलीट करने के लिए यहाँ पे जो ऑप्शन आपको दिख रहा है डिलीट, इस पर क्लिक कीजिए। या फिर उससे ईजी मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, अगर आपको कोई भी प्लगइन्स में बल्क में चीज़ें डिलीट करनी है या एक्टिवेट करने के लिए करनी है तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है इस बॉक्स पे, और बल्क बल्क एक्शन में आके आपको डिलीट सिलेक्ट करके अप्लाई कर देना है। यहाँ से आपको ओके कर देना है। सारी चीज़ें पूरी बल्क में डिलीट हो जाएगी। आगे चल के ऑफकोर्स हम लोग हमारे खुद के प्लगइन्स यूज़ करने वाले हैं जो कि हमारे वेबसाइट के लिए मोस्ट USEFUL रहेंगे। प्लगइन्स का काम होता क्या है, पर प्लगइन्स का क्या काम एक्चुअली ये होता है कि वो आपके वेबसाइट पर एक्स्ट्रा फीचर्स और एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे आपके वेबसाइट पे अभी कोई ecommerce से रिलेटेड कुछ फंक्शन अवेलेबल है नहीं, बट हम लोग कुछ प्लगइन इस्तेमाल करेंगे जो आपके उस फंक्शनैलिटी को अनेबल करने में हमारी हेल्प करेंगे। उसके बाद अगर आप यहाँ पे WordPress के डैशबोर्ड में फिर से आएंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है और आपकी सेटिंग्स खुल जाएंगी। हमें इसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो अकॉर्डिंगली मेरे साथ फॉलो कर लीजिए और उसको चेंज कर लीजिए। आप आपके यहाँ से वेबसाइट का टाइटल और टैगलाइन चेंज कर सकते हैं। अगर आपको टाइटल नहीं पता क्या होता है तो देखिए यहाँ पर ऊपर आपको कुछ चीज़ें शो हो रही है। यह वेबसाइट का टाइटल और टैगलाइन होता है, जैसे माई ब्लॉग आपके वेबसाइट का टाइटल है और माई WordPress ब्लॉग ये आपके वेबसाइट का टैगलाइन होता है। तो आप उसको यहाँ पर आके चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप कुछ भी डाल के उसको चेंज कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे परफेक्ट डाल दूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा।
और नीचे आने के बाद मैं उसको सेव कर दूंगा और जब भी फिर मैं अपने वेबसाइट को रिफ्रेश कर दूंगा तो देखिए यहाँ पे मेरे वेबसाइट का जो टैगलाइन है वो परफेक्ट हो चुका है। तो आप आपके हिसाब से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको, यहाँ पर आकर आपको साइट टाइटल और टैगलाइन आपके हिसाब से सेट करनी है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे यहाँ पर आपको आपके WordPress एड्रेस मिल जाएंगे। आप एक बार इसे चेक कर लीजिए ये सही है या नहीं। अगर दोनों सही है तो स्क्रॉल डाउन कीजिए और अब आप देखोगे यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल एड्रेस मिल जाएगा। यहाँ पे आप आपका ईमेल एड्रेस डाल दीजिए। ये इसलिए ये कुछ तरीके से इंपॉर्टेंट भी होता है बिकॉज ये ईमेल एड्रेस जो होता है इस पे इनकेस अगर आप आपके WordPress का पासवर्ड या आईडी भूल जाते हो तो आपको इस पे उसका रिकवरी आईडी पासवर्ड आ जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है और एक तरीके से नहीं भी है क्योंकि आप आपका WordPress फिर से लॉगिन आपके होस्टिंग से भी कर सकते हो। तो बट इनकेस अगर आपको करना है तो आप यहाँ से चेंज कर लेना। फिर आप नीचे स्क्रॉल कीजिए और देखिएगा यहाँ पे आपको बाकी किसी चीज़ को चेंज नहीं करना है, आपको बस देखना है यहाँ पे टाइम जोन में आपके कंट्री का टाइम जोन सिलेक्टेड है या नहीं। जैसे मैं पर्टिकुलरली इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पे देख लूँगा कि हमारे कंट्री का टाइम जोन है, मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा या मैं पर्टिकुलरली मैं अपनी कंट्री को ही सिलेक्ट कर लूँगा। कोलकाता, देखिए हमारी कंट्री कोलकाता का टाइम जोन यहाँ पे है तो आप इसको ले लीजिए। और बाकी आपको किसी चीज़ को चेंज नहीं करना है, बस बॉटम पे आना है और इस सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। अभी सेटिंग्स के अंदर आप देखोगे आपको परमालिंक्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको क्लिक करना है। जैसे ही आप परमालिंक में आते हो, अगर आपका प्लेन डे एंड नेम या मंथ एंड नेम सिलेक्टेड है तो आपको उसको चेंज करके पोस्ट नेम में सिलेक्ट कर लेना है। या आपके वेबसाइट के यूआरएल को थोड़ा क्लीन बनाने में मदद करता है, क्योंकि अगर आप देखोगे प्लेन में कुछ सारा टेक्स्ट आ जाता है, यहाँ पे भी अलग सा टेक्स्ट आ जाता है, बट अगर आप पोस्ट नेम को सिलेक्ट करते हो तो आपके पेज का नाम और आपका डोमेन आता है, जो कि मैं रिकमेंड करता हूँ खुद, तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो और नीचे आके आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप ये करते हैं, एक और बार आप आपके डैशबोर्ड पर आ जाइए। अभी जब कभी आप आपके डैशबोर्ड पर आएंगे तो आपको ये सारी विजेट्स आपको नजर आएंगे जो हमारे किसी काम के नहीं है। अगर आपको इन सबको हटाना है तो आप एक काम कर सकते हो, आप स्क्रीन ऑप्शन में यहाँ पे आइए और सारे चीज़ों को अनटिक कर दीजिए और वो रिमूव हो जाएगा। देखिए सारी चीज़ें चली गई और इसको भी कैंसिल कर दीजिए। तो अभी आपका डैशबोर्ड पूरा क्लीन हो चुका है। ऑलराइट गाइस, तो इसी के साथ आपके वेबसाइट के रिलेटेड जो भी बेसिक सेटिंग्स थी वो कंप्लीट हो जाती है। इसी के साथ हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे कि आप आपके वेबसाइट पे थीम्स और प्लगइन्स कैसे ऐड कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली हम फिर आगे एलिमेंटर भी देखेंगे। तो thank you guys.
So that's it for this episode guys. I hope आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर से आपको ये एपिसोड पसंद आया और आपको चीज़ें समझ में आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बाकी अगर से आपको इसको लेकर कुछ क्वेश्चंस है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाल सकते हैं। बाकी मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।